Double decker express कैसी दिखती है आइए दिखाते हैं आपको।
सीट है ना बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है यार, मज़ा नहीं आ रहा है। मतलब ऐसा है कि आपकी बॉडी रेस्ट नहीं कर पाएगी, मतलब बंदा थका और जाएगा बैठा बैठा, तो वो वाली बात नहीं है।
और कुछ इस तरीके की सीटिंग होती है डबल डेकर में, और ये अपर है और इसके नीचे जो होगा वो लोअर डेकर होगा।
सही है।
तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल है सभी के। तो आज की हमारी ट्रेन जर्नी होने वाली है pink city double decker express में, जो कि चलती है राजस्थान की राजधानी जयपुर से दिल्ली के लिए। तो बात करते हैं टाइमिंग की, तो सुबह चलती है 6 बजकर जयपुर से और हमें पहुंचा देती है 10:24 पर सराय रोहिल्ला दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर। तो आइए चलते हैं प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर, जहां पे मिलेगी हमें अपनी डबल डेकर एक्सप्रेस। तो आ गए हैं भाई प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर और अपने सामने खड़ी हुई है अपनी डबल डेकर एक्सप्रेस। और अपनी जो इसमें सीट होने वाली है ना, वो होने वाली है C13 में, जो कि सबसे लास्ट में लगा हुआ है इसका कोच। तो आइए चलते हैं सबसे लास्ट में, पैदल पैदल चलना पड़ेगा इतना दूर तक। तो भाई आज जो अपनी सीट होने वाली है वो होने वाली है C13 में, 116 नंबर विंडो सीट है। तो आइए चलते हैं, विंडो सीट के मजे लेते हैं और आपको दिखाते हैं आगे की जर्नी डबल डेकर एक्सप्रेस की। तो आइए भाई चलते हैं अपन अपनी सीट पर।
तो कुछ इस तरीके का दिखता है अपने डबल डेकर एक्सप्रेस की सीटें और कोच। ये नीचे देख रहे हो ये भाई लोअर है और ऊपर देख रहे हो वो डबल डेक है।
ये है इसका
तो नीचे भी और ऊपर भी दोनों जगह इसमें सीट होती है, आप आराम से बैठ सकते हो। तो आइए अपन चलते हैं अपनी विंडो सीट पर।
निकल चुके हैं जयपुर से अपनी डबल डेकर एक्सप्रेस के साथ में। और ये देखो भाई जयपुर का डिपार्चर। तो फिलहाल निकल चुके हैं भाई जयपुर से दिल्ली की ओर अपनी डबल डेकर एक्सप्रेस में। और अभी जो है सुबह के 6 बज रहे हैं और मौसम आप देखो उजाला होने को ही है। और ये अभी हम क्रॉस कर रहे हैं अजमेर चंडीगढ़ एक्सप्रेस को, जो कि चंडीगढ़ से आ रही है और अजमेर को जा रही है। तो भाई निकल चुके हैं हम जयपुर से दिल्ली की ओर पे। तो अगर गांधीनगर रेलवे स्टेशन पर, जिसका स्टेशन कोड है GADJ। और बात करते हैं इसी स्टेशन की, तो भाई यहाँ पे टोटल 2 प्लेटफॉर्म है। और हाँ, आपको बताया था ये इंडिया का एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसे भाई पूरी महिलाएं ऑपरेट करती है। मतलब पूरी जो यहाँ जितने भी स्टेशन मास्टर से लेके जो भी इधर कर्मचारी है सारे जो है वो फीमेल्स है। तो ये भाई बहुत बड़ी गर्व की बात है। तो आइए चलते हैं अपनी double decker train में, क्योंकि अपनी ट्रेन का यहाँ पे ओनली 3 मिनट का स्टॉप है। तो आइए चलते हैं। लो भाई मिल चुका है गाड़ी को सिग्नल, और चलते हैं अपन अपनी अब वापसी सीट पे। आओ लो जी,
भाई अभी जो है हमने पार किया है अपना गांधीनगर जंक्शन। और अगर आप कभी भी ट्रेन में ट्रैवल करते हो ना तो ये चीज़ हमेशा आप अपने साथ हल्का फुल्का सुबह के लिए रख लेना, क्योंकि ऐसा होता है कि हर टाइम आपको कुछ खाने के लिए नहीं मिलेगा और भूख कभी भी लग सकती है। तो इसलिए अपना खाना हमेशा अपने साथ रखना चाहिए, कभी भी दूसरों के भरोसे नहीं रहना चाहिए। तो आओ भाई, और आपको दिखाते हैं इस डबल डेकर की पूरी जर्नी, आप आनंद लीजिए मेरे साथ।
ये तो चाहिए।
तो इसी के साथ हम पहुंच चुके हैं दौसा रेलवे स्टेशन पर, जिसका स्टेशन कोड है DO।
Dausa railway station से निकल चुके हैं और आपको बता देता हूँ इस ट्रेन में ना आपको पेंट्री कार की सुविधा नहीं मिलेगी। अगर आपको कुछ लेना है तो आपको खुद परचेज़ करके खाना पड़ेगा। वो तो हर ट्रेन में खाते हो, लेकिन जैसे वंदे भारत में टिकट के साथ आप इंक्लूड भी करा लेते हो, इसमें वो ऑप्शन नहीं मिलता है। और थोड़ी सी आपको बता देता हूँ, इस ट्रेन की जो सीट है ना वो भी कंफर्टेबल ज़्यादा है नहीं। तो अभी हमने पार किया है दौसा को। अब इस सीट पर भाई सोना पॉसिबल नहीं है, कंफर्टेबल नहीं है ना। इधर फुट रेस्ट है जो कि अगर हम पैर रख सकते हैं, ये देखो ये इसको बिल्कुल आराम नहीं मिल रहा है। और ना चलो ठीक है, मेरी जो सीट है वो एक बार को पीछे भी हो सकती है, लेकिन जो मेरे बगल वाली सीट है ना भाई वो बहुत परेशानी में है, क्योंकि वो सीट ये देखो इस एंगल की वजह से पीछे नहीं हो रही है और बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो ख़ास बात इतनी लगी नहीं मुझे, बस वो ये सफ़र काट रहे हैं, काट रहे हैं सफ़र को। चलो भाई चलते हैं आगे सफ़र में और दिखाते हैं आपको इस ट्रेन में और क्या क्या होने वाला है।
लगभग 150 किलोमीटर की जर्नी करने के बाद हम पहुंच गए हैं अलवर रेलवे स्टेशन पर, जिसका स्टेशन कोड है AWR। और बात करते हैं इस स्टेशन की, तो यहाँ पे भाई 3 प्लेटफॉर्म है और टोटल ट्रैक है 5। और अगर कभी आप अलवर आते हैं तो भाई यहाँ का मिल्क केक खाना कभी मत भूलना। हमारे साथ जो सफ़र कर रहे हैं ये अपने भाई हैं राहुल भाई, और ये भाई हैं, सारे साथ में एक साथ सफ़र कर रहे हैं। तो भाई इनका भी चैनल है, तो उनका चैनल प्लीज़ भाई फॉलो सब्सक्राइब कर लेना दोनों भाइयों का। बताओ भाई क्या चैनल का नाम है आपके?
ब्लॉगर बबुआ।
और तुम्हारा?
The Bihari journey.
भाई इन दोनों भाइयों का चैनल फॉलो कर लेना, अपने ही भाई है। तो आओ करते हैं अपन अपनी जर्नी आगे की तय। और हाँ बता देता हूँ, अभी ट्रेन में भाई अपन ने लिया था एक ब्रेकफास्ट, और वो टेस्ट करके बताएंगे कि वो कैसा है, खाने में कैसा लगता है और रेट जो उसके कितने हैं, आपको पूरा कंफर्म करके बताता हूँ। ट्रेन ने भी अपने सिग्नल दे दिया है अलवर से, और आइए चलते हैं अपन अपनी ट्रेन के अंदर। तो 3 मिनट बाद अलवर से अपनी जो ट्रेन है भाई निकल चुकी है दिल्ली की ओर। आपको दिखाते हैं ब्रेकफास्ट जो भी लिया है यहाँ पे, और कुछ ये देखो भाई ये कटलेट दिए हैं बिल्कुल ठंडे, 15-20 मिनट हुई होगी रखे रखे, लेकिन वो देखने में लग रहे हैं कि बिल्कुल ठंडे हैं। और इसमें 2 ब्रेड दी है, और ये चाय जो है वो अलग से ली है। और इसका जो रेट है भाई, इसका और इसका 40 रुपये का रेट है, और 40 रुपये का माल नहीं है इसमें। भाई 2 ब्रेड है, बटर लगी हुई, और बटर कौन सा है कौन सा नहीं है ये भगवान ही जाने। तो आओ करते हैं स्टार्ट।
ठीक है। तो भाई ओनली 2 मिनट का हॉल्ट लेने के बाद निकल चुकी है गुड़गांव से, जिसका स्टेशन कोड है GGN। और बात करें इस स्टेशन की तो यहाँ पे आपको 3 प्लेटफॉर्म देखने को मिल जाएंगे और टोटल ट्रेनें जो रुकती है इधर 99 ट्रेनें डेली यहाँ पे रुकती है। तो यह है भाई गुड़गांव दिल्ली डिवीजन का एक रेलवे स्टेशन है।
तो इसी के साथ बिल्कुल राइट टाइम से पहुंच चुके हैं दिल्ली कैंट रेलवे स्टेशन पर। और आपको ये ट्रेन जर्नी कैसी लगी और double decker train कैसी लगी मुझे मैसेज करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं किसी और ट्रेन जर्नी में, जब तक के लिए सभी को गुड बाय।